तो जैसे कि आचाराजिश ने भहिश्वानी की ती कि रूस जल से जल युक्रेन पर हमला करेगा उसके समय सीमा भी बताई थी उसका डिस्क्रिप्शन पर आप लिंक भी देख सकते हैं और कुछ यही अबो रहा है रूस ने जिस तरह से युक्रेन पर ताबर तोड प्रहार किये उससे पूरा विश हिल चुका है और अब कई सवाल खड़े हो रहे हैं आखिर ये अचार राजश जी के पास मौझूद हैं और अब हम जोतिश गड़ना के अधार पर इन तमाम सवालों का जाब जाने कोशिश करेंगे सबसे पहले आचार जी आपको बहुत-बहुत स्वागत है दन्यवार रास्तों जी क्या लगता है आपकी जो भाईशानी थी वो तो प्रहार कर रहे हैं और यूकृरेन भी हुआ पर कहींने को जाब potencial कोशिश कर रहा है ऐसे इस्तिति में आने वाले दिनों में आप क्या परिस्तिति देकते मनते है देख पा रहे है इसमासुजी जैसा मैंने पहले इसको निकाला था उसका अधरी मेरा यही था कि एक तो Kollegen.. मर इस्तिति यह बन रही है कि जो जिसके पास जो जगले उनके चल रहे हैं वो जगले पहले समाप्त करके अपनी बाडरों को सब सुरक्षित कर रहे हैं जैसे बाइजांस युद्धोने की इस्तिति बनती है को इसे बिपरीत इस्तिति बनती है तो रूस यूक्रेन को इतना अब चीन और ताइवान का चल रहा है और चीन भारत से भी उलजने किया कोशिश कर रहा है अलग कि अब चीन का दिमाग भारत से अटके ताइवान पे शिफ्ट हो गया है थोड़ा सा लेकिन फिर भी हमारे अरुना चल और प्रदेश की तरफ उसमें इस्तिति नेगेटिव ब नहीं है और दूसरा किसी भी देश को बचाया जाए तो उसमें एक अच्छा राजनेता देश को बचा ले जाता है अब यह यूक्रेट के जो राष्ट्पती हैं कहीं न कहीं आज से कलाकार रहे हैं तो कलाकारों को एकदम राष्ट की सत्ता देदेना वह बहुत अच्छा नहीं हो पाता है तो वहां भी इस्थिति इनकी कमजोर बन रही है तो बिश्ब युद्ध के इस्तर पर यदी देखा जाए तो युद्ध तो 17 नौंबर 2019 से जब से चाइना ने वायरास का टेक किया है तब सी युद्ध शिरू हो चुका है इसकी हम वहिश्वानी कर भी ने व लगातर बढ़ रहा है पिचार नाटो देश उनके अलावा हमने भी एक कौर्ट संस्था बनाई तो यह इस्तिति इसमें बन रही है तो अब जो इस्तिति इसमें बनने वाली है वह इस्तिति यही है कि रूस अब निशिद रूप से युक्रेन को अपने कबजे में लेगा क कबजे में नहीं लेने की दो इस्तिति कबजे में दो तरह से आ सकता या तो उसमें पूरा हमला करके अपने नर्म मिला ले या वहां पर इस्तिति राजनीती के ऐसी बना दे कि उसकी सरकार बन जाए जै उसको सपोर्ट करना से जू कर दे तो दोनों इस्तिति में ही रूस का पलड़ा भारी है और यह बहुत जल्दी रूस करने वाला भी है पूरी तरह से जी युक्रेन है वो रूस उस पर कबज़ा कर लेगा या फिर युक्रेन विश्व के भुगोल से गायब हो जाएगा वो वापस से जो रशिया उसमें शामिल हो जाएगा या आपको लगता है यंदॉ को था शेया कैसे भीयुप करके सपोर्ट करना शुरू कर देगा चाहे वो अलग होके कर दे यह रूस में मिलने के बात कर दे क्योंकि अभी परिस्तिती पांश तारीक, चभीस तारीक को इ nouvelle का राशी परिवर्तन है और चभीस और चार दो आदेश धो तारीक जो अ परिवर्तन आएगा जो मंगल असर करना शुरू करेगा तो उसमें दो इस्तिती बहुत जल्दी निर्मित हो सकती है या तो युद्ध बहुत अट्टा पोजिशन पर आजाए और रशिया सीधी सीधी गोशना कर दे कि आप कोई इसको छुडा के दिखा दे तो यह स्तिती हो स अटा कर उनकी सथ परिवर्तन करेगा क्योंकि केतू और चंद्र में युद्ध का आगाज हुआ है लगनिश्थान पर केटू चंद्र है तो जो भी व्यक्ति सोच के करता है वो काम संपन कर डालता है और चुकि केतू है और दूसरा गुरू और सूर तो इस में मूर्गता पूरू नर्रन कुछ भी नहीं होगा कि आएगा और रूस इसको अड़प लेगा और अड़पने के बाद आपना इससा बता देगा इसकी चांसे थोड़े से कम है वह उसको अपने प्रदेश का दे सकता है यह 173 देस के रूप में मानेता दे सकता है तो इस तरी की कोई वह ए परिस्ति बन रहे आचार जिसमें कि आपको संभावना लगती है कि रूस और चीन क्योंकि चीन लगातर साथ देर रूस का वह अमेरिका भी कह रहा है कि देखिए हम पीछे नहीं हटे हैं उनके अमेरिका की प्रतिष्टा है वह पूरी तरह से दाव पर लगी हुई है अगर व और दूसरा हमारे जोते शास्ति में कुछ रीडिंग के तरीके होते हैं जिस तरीके से अफगानिस्तान को लावारी शोड़कर अमेरिका का भागना लावारी छोड़ता तो भी चल जाता है लेकिन उसने अपने साजों सामान अतियार वगरा सब छोड़के वहां की जंता को मरवाया है तो जो पाप लगता है यह पाप व्यक्ति को नस्ट करता है जो हमारा साइंस से पाप को बहुत जादा मानिता देता है जैसे कोई एक मुख्यमंत्री है कुंड़ी मुख्यमंत्री बनने का योग है तो नियम यह कहता है जिन्दी की पर उसे मुख्यमंत्री रहना इस तरी के शुरू किया कि अब वह वगफुट पे आना उसका निश्यत है और इस तरह से टक्राने के स्थिति उसकी नहीं है और जहां तक पुतिन जी कर देखा था कि यह आडिनरी वेक्ति नहीं है यह बापस सोवित संग को सोवित संग बनाएगा उसके लिए प्यादा तो यह उनकी एक बहुष्वानी है उसमें भी मियगनात को शरूप इसको बताया है तो यह एक हिस्तिती बनती है तो वहां अमेरिका में जो ट्रंप की पोजिशन थी वह एक राजा की पोजिशन थी वह एक पोजिशन भारत की वास्ता में बोलना चाहिए बड़े बागू की सबसे ज्यादा डर अमेरिका से ही था तो आप जो चीन की बात कर रहे हो चीन को सबसे ज्यादा डर अमेरिका से ही था कि इस केस को पकड़ चुका था हो कोरोना वाले को कोरोना इसने फैलाया और वह ट्रंप तो इन पर हमला करने पोजिशन पर भी थे तो वहां से यह विपरीत इस्तिती चीन की इस्तिती बहुत ठीक नहीं है कुंडली के वेस्ट पर देखा जाए तो आर्थी गुरूप से व पर यहां पर मात खाते देख रहे हैं पर गायल शेर जो होता है उखतरनाक होता है तो मैंने पहले वाले भी एक वार आप से चर्चा की क्योंकि यह जो चीन का हमला जब इसको पर करेगा ताइवान के उपर तब उसका और इनल शुरूप दिखाई देगा और यह सारी जो भ तो उस इस्थिती के लिए यह युद्धी किया जा रहा है और इसका फायदा रूस ने उठाया रूस ने उठाया रूस ने युकरियन को अपने अडर्म किया वह उस चीज को समझ चुका था कि अमेरिका जब आएगा तो मुझे मजबूरी मुसका साथ देना होगा कि इंट महत्पुन बात हैं पर आचारा जी ने बताईए कि रशिया को अभी अमेरिका इंटर्फेर करने की स्थिती में नहीं है और युकरेन में वही होगा जो रिशा चाहेगा दूसरा निश्यत तोर पर अमेरिका की प्रतिष्टा यहां पर धूमिल होगी जैसे कि अचारा जी न रखा है वो बहुत ही गौर करने लाइक है वो यह कि युकरेन नहीं अमेरिका ताइवान पर चीन के हमले का निज़ार कर रहा है जिस दिन चीन ताइवान की और ताकेगा उस दिन अमेरिका उसको जरूर मुह तोड़ जो आप देगा क्या चरजी में सही के रहा हूं आपने बिल्कुल मेरा यही एक अकलन है और इसी कि आप वैसे देखें जोतिसवाइज देखें या हम बहुत ही ग्रूप से देखें तो आज उसने कौट देश जो बनाए हैं वो इसलिए बनाए कि बाइचांस कहीं कोई तीसरा देश दखलंदाजी करके अमेरिका को रोकने की कोश तीस में ठीक होगी लेकिन मुझे थोड़ी सी संभाव ना इसमें एक और देख रही है जो ऑब विश्वानी भी कह सकते हैं या मेरा एक एनलेसिज भी कह सकते हैं कि इस सब परिस्तिति के लिए बाइडन की सरकार गिर सकती है यह बाइडन की स्थितिए इसमें बिगड़ सक होगा इनकी सरकार गिर सकती यदि उनका कुछ नियम होगा तो मुझे देखता है चली जाएगी नहीं होगा तो ऐसी स्थिति मा जाएंगी कि वाइडन की कोई सुनना ही बंद कर देगा तो यह परिस्थिति इसमामना आप देख रहे हैं इस युक्रेन रश्या क्राइसिस के ब जाएंगे कि अपने मिसाइल हमला करेंगे अपने साज उसमान के साथ ऐसा कुछ होगा तो वो यह युद्ध होता है यह अब युद्ध वो नहीं है कि आठार देन बीज देन या एक मेने में खतम होगा यह युद्ध सत्रा नॉवंबर 2019 को शिरू हुआ है और इसका समापन 2027 से लेकर 29 की बीच में होगा और लगातार ऐसी लड़ते रहेंगे अभी आपने देखा ना इन दो तीन साल में चार-पांच जैस्तों लड़के ठंडे हो चुके हैं अब कुछ और ठंडे हो जाएंगे कुछ अपनी आर्थिक इस्तितिक सुदारना शुरू करेंगे कुछ अरूस का साथ लेकर आर्मेनिया नहीं साथ देख वाजरवेजान चार गेँग अ अभॉज लेकर लड़ते रहें 2019 में इस समय काफी प्रसंद दिख रहा है और वो रश्या के प्रती अपना कखा जा सकते हैं कि हम आपके बहुत अच्छे दोस्त बनना चाहते हैं वो इम्रान खान जी तो रश्या भी पहुंच गये हैं और पूरी तरह से अमेरिका का जो है पीट दिखा दिए मैं समझ गया सतूजिए आप मेरे से कह किलवाना चाहते हैं एक्चिल होगा यही आज यूक्रेइन की बारी है कल अमारी बारी आई क्योद का जो एक अला होगा तो उसने उसको मांगा कोई गलती नहीं की जम्मु कस्मीर हमारा है तो यह भी एक हमारे पास आएगा समय का जाकर इसका समापन होगा अंतिम सवाल आचार जी भारत इस दोरान के सिस्थिति में आप देखते हैं और क्या भारत को भी युद्धिम उतरना पड़ेगा तो भारत की कुंडली भारत के ग्रहयों की स्थिति देखते हैं तो भारत विश्वगुरु बनने वाला है और आज भ के साथ बरा रहता हो किसी के पास नहीं है तो अभी भारत की स्थितिस में बहुत मजबूत तो बहुरत की जो राजनीती है निश्य रूप से पाकिस्तान बगिरा बलही बीचों कूच जाएं परंतु रशिया बहुरत की जो एक दोस्ती है वो दोस्ती बनी रहेगी भारत इसमें सफल भी होगा और युद्ध में भारत की जो भूमी का होगी वही एहम होगी और वही भ अगर है तो भारत किस तरफ जुकेगा पहली बात तो यह बात के साथ ऐसा धर्म संकट आए गाई नहीं कि इधर जाए यह इधर जाए क्योंकि इस इस्तिति को भारत के समस्त प्रदान्वंतियों में या तो लाल बादूर शास्त्री ने समझा था यह मोदी जी ने समझाए कि भारत एक ऐसा ब्यावसाइक हव है जिसकी तरफ हर मदुमक्की भिनवना रही है शेहत पाने के लिए और भारत में ही वो शेहत चुपा हुआ है सब देशों का तो भारत के साथ इस तरह की नेगटिव इस्तिति नहीं बनेगी क्योंकि अभी पूरी दुनिया का टार्गेट जो है चीन है जो एक खलनाय अभी अब सामने नहीं आया है दीमें दीमें उसना आग लागे छोड़ दिये अब वो इंतियार कर रहा है दूसरे उसका तो वस वो जब आएगा तब भारत के एंटी होगी और भारत को बिज़ बिज़े की प्राप्ती होगी भारत इस परिस्त ना भारत को अमेरिका की आवशकता है और ना भारत को अमेरिका की आवशकता है ना रूस को बारत की आवशकता है तो यह जो एक विप्रीत परिस्टी फस रही है यहां पर सिर्फ व्योसाय है रूस हमसे व्योसाय संबंद रखे पैसा कामाना चाहता है अमेरिका हमसे व्यो पूछा प्रस्ट जरू बहुत अच्छा था कि भारत इसमें क्या करेगा तो भारत निश्ची उरुप से बिजुगुरु बनने की और अगरसर है तो हमारी जो पॉलिटिकल इडर्शिप है बाकी में पॉलिटिकल इडर्शिप है और बिजुभी जे भारत को कराई अपने संगनाओं से हमारे दर्शिप को अफगत कराया और एक फिर लगातर हम आपको बता दें दर्शिकों कि उस समय जब किसी ने युद्धो और विश्व युद्ध के बारे में नहीं सोचा था कई साल पहले ही आचार राजश जी ने इसको लेकर बहुश्वानी कर दी थी समय हैं निर्धारित कर दिया था कि ये समय ऐसा होगा जहां पर कहीं न काई युद्ध जो होगा संगर्श होगा लेकिन वो लगातार इस बात को दोराते हैं कि भारत के लिए यह का पूरा का पूरा जो समय है वो विश्व गरू बनने का समय है और हमेशा वो इधायद भी देत वो खुद बाखुद निस्त नाबूत हो जाएंगे और शायद ग्रहों की चाल भी यही कहती है अगर आप ने यह वीडियो पसंद किया है तो इसे लाइक जरूर करें सब्सक्राइब जरूर करें और आचायर राजिश का नंबर भी लगातराम फ्लेश करें आप उनसे कॉंट क जमिएपष निम्हान करना भी इस्वार डाज़ाइब करेंश करें सब्सक्राइब